वेलकम फ्रेंड्स, मेरा वीकली फोरकास्ट का वीडियो में। <clears throat> तो फोरकास्ट के बारे में जाऊँ उससे पहले मैं कुछ बताना चाहता हूँ। एक्चुअली पिछले हफ्ते आ, आ, मेरा फोरकास्ट था दो तीन दिन आपका बुलिश रहेगा, लास्ट में थोड़ा बेरिश हो सकता है, लेकिन पहला दो तीन दिन बुलिश रहेगा। तो पहला दिन फिर भी मार्केट ऊपर में रहा, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हुआ, लेकिन उसके बाद मार्केट गिर गया। तो मेरा ही स्टूडेंट किसी ने आपका बाय किया था, उन्होंने लॉस किया, तो उन्होंने बोला, एक्चुअली देखिए मुझसे भी गलती हुआ, मैं माफ चाहता हूँ। जो सच है मैं पहले भी बताया था, लेकिन क्लियरली बताना चाहिए। मैं W.D Gann का फॉलोअर हूँ, Astrology का नहीं, ठीक है। तो जब W.D Gann सीख रहा था, पढ़ रहा था, मैं बुक पढ़ के सीखा, तब देखा W.D Gann astronomy use किए थे, Astrology नहीं। एस्ट्रोनॉमी एंड Astrology के बीच फर्क यही है कि <clears throat> एस्ट्रोनॉमी में प्लैनेट का स्पीड, प्लैनेट का पोजीशन, ये सब चीज डिस्कस किया जाता है, ठीक है। लेकिन Astrology में उसका इफेक्ट हम लोगों के ऊपर क्या होगा वो डिस्कस किया जाता है। तो दोनों एक दूसरे से कोरिलेटेड है, ठीक है, थोड़ा ही डिफरेंस है। एक इफेक्ट के बारे में बताता है और दूसरा आपका पोजीशन या एस्ट्रोनॉमी जो आप जानते हैं। तो अगर एस्ट्रोनॉमी अच्छे तरीके से आपको जानना है तो Astrology अगर सीखेंगे बहुत हेल्प होता है। और Astrology भी आपको एक एक्स्ट्रा एज देता है ट्रेडिंग में, है ना, कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है। अभी Astrology से आपको सिर्फ टाइम का कैलकुलेशन आ सकता है, टाइम के बारे में आप एनालिसिस कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है, astrology is a huge subject. तो आप कोई भी अच्छा एस्ट्रोलॉजर से पूछिए, जो अच्छा एस्ट्रोलॉजर है वो लोग भी max to max sixty seventy percent accuracy ला सकते हैं, ठीक है। नॉर्मल Astrology में मैं बोल रहा हूँ, तो ओवरऑल तो मेरा भी एक्यूरेसी उससे उससे कम ही है, उससे ज्यादा नहीं। आप मेरा इतने दिन हो गया मैं वीकली फोकस बना रहा हूँ, आप लोग चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा मैं हमेशा सही नहीं हुआ, बहुत बार गलत भी हुआ, ठीक है। तो हो सकता है कोई, देखिए मैं क्या आप लोगों से एनालिसिस करता हूँ, मैं थोड़ा एस्ट्रोनॉमी ऐड करता हूँ डिक्लेनेशन के बारे में, लेकिन जनरली Astrology का कुछ चीज मैं डिस्कस करता हूँ, वेधा डिस्कस करता हूँ, एस्पेक्ट डिस्कस करता हूँ। तो <clears throat> उसमें एक्चुअली देखिए गलत हो सकता है, ठीक है। ये सिर्फ टाइम का एनालिसिस है, मैं सिर्फ जो एस्पेक्ट आता है, जो इवेंट होता है उसको एनालिसिस करता हूँ। हो सकता है इससे कुछ ज्यादा और कुछ इवेंट हो जो मैंने मिस कर गया हूँ।
है ना। तो ये गलत हो सकता है। तो मैं हमेशा कहता हूं आप लोग जब भी ट्रेड करें, ये मैं इवेंट के बारे में बता रहा हूं, आप अपना एनालिसिस अप्लाई करके ट्रेड करें। मैं बोल रहा हूं इसी इस इस वीडियो के बेसिस से आप ट्रेड करें, मैं कभी भी नहीं चाहता हूं। एक्चुअली ये चैनल ही मैंने खोला था कुछ नॉलेजेबल कुछ चीज मैं शेयर करूं, स्पेशली जो इंग्लिश वीडियो में रहता है, फॉरेनर लोगों का वीडियो में अच्छा अच्छा ज्ञान के बारे में टॉपिक रहता है, वो शेयर करूं, ठीक है। तो आप लोगों का डिमांड में कुछ लोगों का डिमांड के लिए, प्यार के लिए, आप लोगों का प्यार के लिए मैं ये वीडियो बनाता हूँ। प्लीज मेरा रिक्वेस्ट है, नेक्स्ट दिन से मैं वीडियो का स्टार्टिंग में ही कुछ लिख के दूंगा, कुछ मैं कर, करने का कोशिश कर रहा हूँ कि ये सिर्फ मैं इवेंट बोल रहा हूँ, ब्लाइंडली इससे इससे ट्रेड मत कीजिए। मैं इवेंट कोई शेयर व स्टॉक के बारे में नाम भी नहीं ले, लेता हूँ, क्योंकि एनएसई से भी अभी बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन ले रहे हैं, ठीक है ना। और वो जो इलीगल है वो काम मैं नहीं करता हूँ, ठीक है। मैं सिर्फ एस्पेक्ट के इवेंट के बारे में बता रहा हूँ, आप अपना डिसीजन लेके ट्रेड कीजिए। और मेरा पर्सनल व्यू, मैं पर्सनली Astrology बहुत कम यूज करता हूँ। मैं टाइम और प्राइस को कैलकुलेट करके दोनों को मैच करके ट्रेड करता हूँ, specially time price square, W D Gann का टाइम प्राइस स्क्वायर का जो थ्योरी है उसको फॉलो करने का कोशिश करता हूँ, ठीक है। हो सकता है मैं कुछ Astrology का टूल यूज करता हूँ, लेकिन मेनली मैं एस्ट्रोनॉमी और W.D Gann का कैलकुलेशन यूज करता हूँ, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अठारह तारीख मून जुपिटर के साथ एक सेम नक्षत्र में बैठेगा, आ, तो मार्केट मंडे को डाउन जा सकता है, डाउन जाना चाहिए। आ, उन्नीस तारीख मरकरी वेनस का डिक्लेरेशन मैच हो रहा है और मून के ऊपर वेनस का वेधा भी आ रहा है, तो उन्नीस तारीख भी मार्केट डाउन जाना चाहिए। लेकिन बीस तारीख से देखिए मरकरी का डिक्लिनेशन 270 डिग्री हो रहा है, मून के ऊपर केतु का वेधा आ रहा है और वेनस यूरेनस का जो 135 डिग्री का एस्पेक्ट हो रहा है वो राइज दिखा रहा है। तो 20 तारीख से मार्केट टर्न अराउंड थोड़ा सा ऊपर की तरफ हो सकता है। मैं देखिए यहाँ पर नहीं बोल रहा हूँ, ये नहीं बोल रहा हूँ कि मार्केट रिवर्स करेगा, ये अभी नीचे जाना खत्म हो रहा है, ठीक है, या मार्केट क्रैश करेगा। तो क्रैश के बारे में मैं कोशिश कर रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ आप लोगों को इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए प्लानिटरी साइकिल से, ठीक है।
21 तारीख मून के ऊपर मरकरी और मार्स दोनों का वेध आ रहा है, तो और जो एस्पेक्ट है सन प्लूटो का 60 डिग्री, वो राइस विथ माइनर फॉल दिखा रहा है, तो मेरे हिसाब से ऊपर नीचे रहेगा, ठीक है। और 22 तारीख मून के ऊपर सन का जो वेध आ रहा है वो बुलिश है, ऊपर की तरफ दिखा रहा है। तो पहला दो दिन डाउन, और उसके बाद इक्कीस तारीख वोलाटाइल, और 20 और 22 तारीख ऊपर मैं देख रहा हूँ, ठीक है। ये मैं, जो एस्पेक्ट है उसके बेसिस से मैं फोरकास्ट कर रहा हूँ। ये एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट नहीं है, आप लोग अपना एनालिसिस कीजिए। मैं सिर्फ इवेंट के बारे में आप लोगों को से शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। मैं कोई प्रेडिक्शन उस तरीके से नहीं दे रहा हूँ। प्लीज अपना पैसा किसी के बात सुन के मत लगाइए, अपना एनालिसिस कीजिए, सिर्फ मेरा नहीं, किसी का भी बात सुन के ब्लाइंडली मत लगाइए, ठीक है ना। इवन मैं ये कहूँगा, देखिए ज्यादातर तो आपका मतलब गलत होता है, लेकिन छोड़िए, अगर कोई सही भी हो, दो दिन आप पैसा बनाएँगे, तीसरे दिन अगर वो आपसे शेयर करना बंद कर दे तो क्या होगा, है ना। तो किसी के बात सुन के पैसा मत लगाइए, अपना आप लगाइए, पढ़िए, नॉलेज गैदर कीजिए, अपना स्ट्रेटेजी बनाइए, ठीक है। तो इस वीडियो में यही तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग सावधानी से ट्रेडिंग कीजिए। Good night.